तू हलो गाइज वेलकम बैक टू देनाद अधर व्लोग आप सबी ठीक होंगे और मैं भी विल्कुल ही ठीक हूं और आज का व्लोग होने वाला है हमारा क्लीनिंग का व्लोग देखते हैं क्या क्या करते हैं और जब तक दिवाली नहीं आएगी तब तक तो प्लीनिंग कर तो लगबक कल भी मेरे को शाम के चार बजगे थे नाते नाते तो जब तक दिवाली नहीं आएगी तब तक तो यूं ही चलता रहेगा करने खेल जब दिवाली नाएगी तक चलती रहेगी तो चलिए आज वाय से तक किचन मैंने नर्ञातों से पहले ही कलीन कर दी ती्थ clay आपगे इनको ग॥े साथे पैर जब तो चलिए क्लीनिंग स्टार्ट करते हैं और वीडियो में तक बने रहे हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक अगर आपका सपोर्ट होगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें तो चलिए स्टार्ट करते हैं पने किचन की क्लीनिंग तो पहले मैंने थोड़ा सा दूद करना पड़ेगा तो इसलिए मैं थोड़ा सा दूद करना करें ने के बाद फिर हम अपना देने का काम स्टार्ट करेंगे तो चलिए पहले पेट पुझा फिर काम दो जा और बस फिर उसके बाद मैंने थोड़ा सा दूद पिया ताकि मतलब अपने आपको थोड़ा सा एनरजेटिक महसूस करूं और यहां पर मैं बच्चों के पास बैटके दूद पिरी थी क्योंकि बीच बीच में इनको देखना भी बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है और दरवाइस तो पता चलता है कि यह दोनों आपस में जगडाई करते मिलते हैं हमेशे तो बस मैंने और यह देखे इनकी नोग ज जा रहा था रोए जा रहा है कि मिलको यह पें चीए तो बैने इसका सोलुइशन निकाला कि दोनों फेसे किसी को भी नहीं दिया और यह पैंने ले लिया है पैंसिल कलर नहीं है उनके अंदर जली है इसको एक देदे होगा इसमें उसमें चेंड की हालत कोछैसी ओ रखिया क्योंकि यहां पे हमारा बर्तनों का रैक था जो कि अभी वोश होने के लिए उतार दिया है तो सारे बर्तन शेल्फ पे ही रखे हैं और समझ में नहीं आ रहा शुरू कहां से करूँ क्यों चलिए स्टार्ट करते हैं काम तो करने सही होगा और जब तक दिवालियन नहीं आएगी ना तब तक बस यूँ ही चल दो कि मैंने पूरा काउंटर क्लीन कर लिया है क्योंकि उपर से इक्ते सारे डब्बे हैं उनको उतार के लिचे रखना है तो काउंटर क्लीन होना जरूरी था तो मैंने सारे बरतन वाश करके रख दिये हैं तो चलिए आप उपर की शल्फ के क्लीन करते हैं और यह देखें इनके अपने ही कारना में चलते रहते हैं इनको जरू साथ में सफ़र तू अभी उतार लेगी नीचे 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 आजा अन्वी नीचे आजा अन्वी गिर जाएंगे सब कुछ भी खड़ जाएगा बटा नीचे रख दे क्लीन कराने के लिए और इन दोनों का योगदान तो सबसे बड़ा रहेगा क्लीनिंग में क्योंकि ये काम कराने से जादा भी घाड़ने में मदद करेंगे हमारी तो बस उसके बाद मैंने फिर सारे डबबो को नीचे उतारा और उपर से जो शेल्फ थी उसको क्लीन कर दिया था अच्छे से विसे इतना काम था नहीं क्योंकि मैंने पहले ही क्लीन कर दी थी किचन तो हलकी फुल की डस्ट एक्मिलेट हो गई थी तो बस मैंने उसको ये वैप अप कर दिया था तो साय डबबो को उतार के और पस डबबो को उपर उपर से क्लीन कर दिया था और जो थोड़ा बहुत समानी धरुदर मतलब एक्सचेंज करना था डबो से वो कर दिया था तो इतना कुछ जादा खास काम नहीं था जल्दी हो गया था तो बस मैंने ये करने के बाद फिर सारे डबे अच्छे से साफ करके और उपर रख दिये थे और अभी मेरे को करना है बातनों का रैक क्लीन तो चलिए बातनों का रैक क्लीन करते हैं तो बस फिर मैंने इस रैक को कपड़े से वाइप अप कर दिया था क्योंकि इसको ड्राय करना था दरवाइस में रस्ट लग जाता तो मैं यहां पर वही कर दिया हूँ कि रैक क्लीन करने के बाद फिर मैंने अपने हारे में उपले डाल दिये थे क्योंकि दूद गरम रखना था वैसे तो यह काम नौमली ममी जी कर लेती हैं पर आज वो थी नहीं क्योंकि दूसरे गर में गई होई थी वहां पर भी सफाई का काम करना था तो इसलिए यह अपर रॉर खहल जाता है और रही तो आज करना मिलक रुरां तो आइस दने हैं नेक्स व्लॉग में तब तक चैनल को वीडियो को लाइक करते रहे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए बाए